हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का DAMS Nursing के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। और अगर आप NORCET Exam देने जा रहे हैं तो ये 10 मिनट का वीडियो जरूर देख के जाइएगा। आपने अभी तक क्या पढ़ा है ये इंपॉर्टेंट नहीं है, अब एग्जाम में जो चेंजेज हुए हैं ये आप लोगों को पता होना बहुत जरूरी है। ऐसे चेंजेज अब की बार NORCET Exam में हुए हैं जो शायद बहुत सारे स्टूडेंट्स को पता नहीं है और इसकी वजह से बहुत सारे स्टूडेंट्स के दिक्कत होने वाली है। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक देखिएगा, कौन-कौन सी गलती आपको नहीं करनी है आपके NORCET Exam देते समय, किस तरीके से आपको एग्जाम देना है, क्या पैटर्न में चेंजेज हुए हैं। तो स्टार्ट करते हैं। देखिएगा, आपने कुछ फाइव सेक्शन का नाम सुना होगा कि सर पांच सेक्शन में आपके पेपर आने वाला है। सुनिएगा, इसकी पूरी कहानी मैं लेकर के आया हूं, किस तरीके से आपको एग्जाम देना है। दोबारा एक सेक्शन में से एग्जाम देने के बाद दूसरे में जाओगे तो पहला दिखेगा या नहीं दिखेगा, क्या मैं दोबारा इस सेक्शन में आ सकता हूं, क्या मैं रिव्यू कर सकता हूं, क्या ये 18 मिनट का जो समय रहेगा मैं उसी में देख सकता हूं। इन सभी चीजों का निचोड़ में लेकर के आया हूं। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिएगा, अगर आप नोटिफिकेशन निकालें तो उसमें सब सब, सब कुछ साफ साफ क्लियर क्लियर लिखा हुआ है। अगर आपके क्वेश्चन की बात करें तो आपके टोटल जो क्वेश्चंस आएंगे वो आपके 90 मिनट के लिए होंगे। टोटल 100 क्वेश्चन होंगे और कितने मिनट के लिए होंगे, 100 क्वेश्चन और 90 मिनट के लिए, ठीक है। और इसके टोटल कितने सेक्शन होंगे, 5 सेक्शन होंगे, याद रखिएगा। और जो 5 सेक्शन है वो हर एक सेक्शन कितने मिनट का होगा, 18 मिनट का होगा। समझिएगा, 18 मिनट में आपको क्वेश्चन करने हैं 20। अब जब आप क्वेश्चन कर रहे होंगे, जैसे कि मान लीजिए पहला सेक्शन आपने ओपन कर लिया और पहला सेक्शन में आप क्वेश्चन कर रहे हैं, तो आपको 18 मिनट इसी सेक्शन में रहना पड़ेगा। ना आप आगे जा सकते ना आप पीछे जा सकते, इसी सेक्शन में रहना पड़ेगा। जैसे ही 18 मिनट होंगे ये सेक्शन लॉक हो जाएगा और ये लॉक होने के बाद अब दोबारा ये नहीं खुलेगा। ये जो 18 मिनट है इसी में आपको 20 क्वेश्चंस को देखना है, पढ़ना है। अगर आपने मार्क फॉर रिव्यू किया है तो इसी 18 मिनट पूरी होने से पहले पहले आपको उसको कंप्लीट करना है, याद रखिएगा। अगर एक बार सेक्शन क्लोज हो गया उसके बाद दोबारा खोलने का टाइम आपको नहीं मिलेगा। तो याद रखिएगा, जिस सेक्शन में आपने एंटर एंट्री कर दी है उस 18 मिनट में रिव्यू, मार्क फॉर रिव्यू जो भी करना है वो कर लीजिएगा, दोबारा ओपन नहीं होगा। दूसरी बात, जब भी आप क्वेश्चन कर रहे होंगे तो उसके आंसर वगैरह उसी सेक्शन के विजिबल होंगे, दूसरे किसी के विजिबल नहीं होंगे, ना आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। हर सेक्शन के लिए 18 मिनट होंगे, 20 क्वेश्चन होंगे, याद रखिएगा। देखिएगा इसमें सब कुछ लिखा हुआ है, 100 एमसीक्यू होंगे।
जिसके अंदर 80 तो किसके होंगे आपके, सॉरी 20 तो किसके होंगे आपके जीके जनरल नॉलेज एप्टीट्यूड के होंगे, और 80 अपने नर्सिंग वाले एमसीक्यूज होंगे ही, ठीक है। वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग है, याद रखिएगा, वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग है। पाँच सेक्शन बनाए गए हैं, देखो अच्छे से मैं जूम करके पढ़ा देता हूं आप लोगों को, हो सकता है कि आपने नहीं देखा हो। Question paper will be divided in five section each of 18 minute duration, where each section will contain 20 question. There will be sequence in which each section will be enabled to view answer question. Access to visible active part uh, to view answer will be disabled after lapse of set duration. जैसे ही समय लेप्स हो जाएगा आपका जो एक्टिव सेक्शन है वो चला जाएगा, नेक्स्ट वाला next section will be automatically activated और विजिबल सून। जैसे ही आप मान लीजिए पहले सेक्शन में हो, जैसे ही आपके 18 मिनट हुए, 18 मिनट होते ही सडन क्लोज होगा और दूसरा वाला सेक्शन 20 क्वेश्चन का चालू हो जाएगा। तो आपको इन्हीं 18 मिनट में मार्क फॉर रिव्यू, रिव्यू सब कुछ करना है। वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग है, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखो अच्छे से, examination will be submitted automatically, each section will appear one by one during the 90 minute duration. Automatically एक के बाद एक खुलता रहेगा। You will be allowed only to attempt question in the current active section. जो अभी ओपन है ना सेक्शन जो चल रहा है, सिर्फ उसी में आप क्वेश्चंस को कर सकते हो। Section which will remain enable for set time. ये जो सेक्शन है वो जो टाइम आपको दे रखा है अट्ठारह मिनट का, तब तक वो एक्टिव रहेगा। इसके बाद क्या होगा ये सुनो। एंड अब देखो मजे की बात यहां पर है जो कि बहुत सारे कम लोगों ने देखी होगी। क्या लिखा हुआ है अच्छे से पढ़ो इसको। क्या लिखा हुआ है, it will never come back again for any action after moved to next section. एक बार आगे चले गए तो दोबारा पीछे किसी कंडीशन में नहीं आ पाओगे। You will not be allowed to view और answer any question section rather than currently active visible part. जो एक्टिव है उसी के आंसर वगैरह सब कुछ देख सकते हो, जो इनएक्टिव हो चुका है उसके नहीं देख पाओगे। तो दोस्तों जितने भी आप स्टूडेंट NORCET का एग्जाम देने जा रहे हो, सबसे पहली बात तो आपको जिस सेक्शन में रहना है उसमें 18 मिनट तक अपना समय रिलैक्स माइंड में बिताना है बिना किसी एंजाइटी के। दूसरी बात ये तो हो गई अपनी क्वेश्चंस की कि आपको इस तरीके से आपको अटेम्प्ट करना है। क्वालिफाइंग मार्क्स तो आपको करने ही है, पच्चीस पचास परसेंट तो जनरल के हैं और 45 आपके ओबीसी के और 40 एससी एसटी के। अब सुनिएगा बहुत सारे स्टूडेंट के साथ क्या होगा। पहला सेक्शन आया, मान लीजिए फर्स्ट सेक्शन आया और फर्स्ट सेक्शन में 20 एमसीक्यू है फॉर एग्जांपल। ऐसा हो सकता है दोस्तों कि इन 20 एमसीक्यू में से आपको 5 या 10 क्वेश्चन ही आए और आप क्या करते हो, कैलकुलेट करते हो कि पहले सेक्शन में 10 आए हैं या 5 आए हैं तो 5 में पचम 25, मेरे को तो 25 ही आएंगे। ऐसी प्रिडिक्शन मत लगाना अगर आपको सेलेक्ट होना है तो।
हो सकता है कि नेक्स्ट सेक्शन में 20 के 20 आपको आ जाएं। याद रखिएगा, हो सकता है दो सेक्शन में आप सिर्फ और सिर्फ 20-25 क्वेश्चन ही कर पाओ, लेकिन बाकी के तीन सेक्शन में हो सकता है आप 60 के 60 कर दो। तो बिल्कुल एंजाइटी में मत आइएगा। ये बहुत सारे लोगों के साथ होगा कि पहले सेक्शन में नहीं आया, वो डीमोटिवेट हो जाएंगे वहीं पर और आगे वाला सारा पेपर खराब हो जाएगा। मत करिएगा, पहले सेक्शन में 20 क्वेश्चन है, आराम से जितने आए कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर अपने को टाइम स्पेंड करना है। अब क्या होता है कि यहाँ पर आपको तुक्के लगाने का समय, मतलब कि सर हम क्या करें, अब एक बार तो सेक्शन बंद हो गया, मान लो हम 80 तक पहुंचे और 60 ही कर पाए, तो इसके लिए मैं आपको बता रहा हूं, क्योंकि सेक्शन जो चल रहा है उसमें अगर आपको लगता है कि दो ऑप्शन में कंफ्यूजन है, दो ऑप्शन तो नहीं है, ए और बी तो नहीं है, 100% नहीं है, अब सी और डी में से होगा, तुक्का ऐसी कंडीशन में लगाइएगा और तुरंत उसी टाइम लगा दीजिएगा, क्योंकि दोबारा तुक्का लगाने का समय नहीं मिलेगा आपको। और अगर आपको लगता है कि नहीं मैं बिल्कुल कंफ्यूज हूं, मत मत कीजिएगा, क्योंकि अपने को नेगेटिव मार्किंग नहीं करवानी है। तो देखो हर एक सेक्शन में से कितने भी क्वेश्चन आए डीमोटिवेट नहीं होना। दूसरा, कितने questions, how many question should be attempt to select in NORCET. अधिकतर लोगों के माइंड में क्वेश्चन आता है कि सर कितने क्वेश्चंस में अटेम्प्ट करूं, तो इसकी कहानी भी मैं बता देता हूं कितने क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने चाहिए। तो देखिएगा, हर एक स्टूडेंट का अगर मैं डेटा निकालूं तो अधिकतर 6 से लेकर के 10 क्वेश्चन हर एक स्टूडेंट के गलत होते हैं, याद रखिएगा। अगर मैं आपको कहूं क्वालिफाइंग मार्क्स की तो 50% है। अगर सिलेक्शन क्राइटेरिया की बात करूं तो सिलेक्शन क्राइटेरिया आपका 65 टू 70 रहेगा जनरल का, इससे कम ही मान लीजिए, ज्यादा नहीं बढ़ेगा। इसके बाद में ओबीसी का 60 टू 65 रहेगा और एससी एसटी का लेस देन 60 60 तक रहेगा। इसको करने के लिए आपको कम से कम 70-80 क्वेश्चन तक तो जाना ही पड़ेगा, क्योंकि 7-8 क्वेश्चन तो आपके गलत हो ही जाएंगे। तो याद रखिएगा अबव 70 आपको अटेम्प्ट करने हैं। अगर आ ही नहीं रहे तो ऐसी कंडीशन में फिर क्या करना है, फिर खींच देना मीटर को, है ना। लेकिन अगर आ रहा आपको सब कुछ अच्छा अच्छा तो 70, 80, 85 इतना जाकर के आप आराम से सफिशिएंट सिलेक्शन को ले सकते हैं। तो आपको क्वेश्चन कितने अटेम्प्ट करने हैं, 70% से ज्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आने हैं मिनिमम, क्योंकि आपके 10 क्वेश्चन तो गलत होंगे तो वो माइनस मार्किंग भी लेकर के जाएंगे। तो मेरे हिसाब से आपको 80 के लमसम तो मिनिमम क्वेश्चन करने ही है, ठीक है। इतने करके आ जाइएगा, सिलेक्शन हो जाएगा। 75 80, अगर आपको लग रहा है कि 75 एग्जैक्ट एक्यूरेट है तो कोई बात नहीं, 75 पे भी रुक जाओगे तो भी काम चल जाएगा। ऐसा मत कर देना कि आपके 75 तो एकदम एग्जैक्ट थे और तुक्का लगाने के चक्कर में 10 गलत करके आ गए, 75 को भी ले डूबे। तो अपने को ऐसी गलतियां नहीं करनी है, ठीक है। जो भी आपको आए वो कीजिएगा और कॉन्फिडेंट रहिएगा दोस्तों, फुल कॉन्फिडेंस के साथ रहिएगा, क्योंकि कॉन्फिडेंस की जीत होती है। अगर आपके मन में ये रहेगा कि क्या होगा क्या नहीं होगा तो कुछ नहीं होगा, याद रखिएगा, क्योंकि अपने मन में जो होता है तैयारी उसी की होती है। अगर मन में फेल फेल होने के विचार आएंगे तो आप उधर चले जाओगे, और अगर मन में पास होने का विचार आएगा इसका मतलब आप पास की तरफ चले जाओगे। तो स्ट्रेस फ्री रहिएगा, अपने समय पर, अपने समय से पहले अपने सेंटर पे पहुंच जाइएगा, मस्त खाना पीना खा करके नाश्ता करके जाइएगा, क्योंकि एसिडिटी बनेगी, अरे गैस बनेगी, बार बार परेशानी होगी आप लोगों को, माइंड डाइवर्ट होगा। थोड़ा सा नाश्ता करके जाइएगा, समय से पहले अपने सेंटर पे पहुंच जाइएगा, और सेंटर पर उन लोगों से दूर रहिएगा जो नेगेटिविटी के वाले हैं। अच्छा तेरे को ये आया है नहीं आया बता, तू इसका मतलब जानता, अरे यार इसमें कंफ्यूजन होता है, इसमें कंफ्यूजन होता है, दूर रहिएगा ऐसे लोगों से, मुस्कुराते रहिएगा। और जब आप मुस्कुराओगे ना तो ऐसे नेगेटिव लोग तो वैसे नेगेटिव हो जाएंगे, आपको नेगेटिव बिल्कुल नहीं होना है। कोई बात नहीं, जो मैंने जितना पढ़ा है बस उतना ही आएगा, बस इससे ज्यादा आएगा ही नहीं एग्जाम में। अपने को तो ये रखना है, क्यों? क्योंकि एक घंटे में, एक दिन में, ट्रेन में, रास्ते में आप पूरी नर्सिंग की तैयारी नहीं कर सकते, ये माइंड के अंदर रखना, क्योंकि उस समय हड़बड़ी में रहते हो, पड़ोसी कहता है ये भी पढ़ ले, अरे हाँ यार ये तो मैंने पढ़ा नहीं, अरे जल्दी ला जल्दी ला जल्दी ला, ये लेकर के आते हो, वो इतना कचरा हो जाता है, कंफ्यूजन, एग्जाम के समय वही आ गया। अब अभी आपने 10 मिनट पहले क्या पढ़ा था, सारा कचरा, नेगेटिव मार्किंग। तो अभी तक जो आपने पढ़ा है उसको अच्छे से रिवाइज कीजिएगा, इसके साथ में माइंड को कॉन्फिडेंट रखिएगा, स्ट्रेस फ्री रखिएगा, और जो मैंने आपको तरीका बताया पहले सेक्शन में हो तो पूरा कर लीजिएगा 18 मिनट के अंदर अंदर, क्योंकि दोबारा वापस से रिवर्ट बैक नहीं हो पाओगे। एक कलर प्रिंट लेकर के जाइएगा अपने, आपके जो कॉल लेटर है उसका, उसी के साथ में अपनी पासपोर्ट साइज फोटो लेके जाइएगा। फोटो वही लेके जाइएगा जो कि आपके, आपने at the time of form submission आपने लगाई थी। और ये सारी तैयारी के साथ आप मस्त रह करके जाइएगा, बिना फालतू के कोई गले में चेन वगैरह, इंस्ट्रूमेंट वगैरह बार बार, क्योंकि उसमें परेशानी होती है, वहाँ पर एग्जाम सेंटर पे रखने में माइंड डाइवर्ट होता है। मस्त रिलैक्स रह करके जाइएगा, मजे से जाइएगा। और ये मेरा वादा है, आपने मेहनत की है तो आपके सिलेक्शन को कोई नहीं रोक सकता, सिलेक्शन होगा और सिलेक्शन को होना पड़ेगा दोस्तों, याद रखिएगा, क्योंकि आप अगर आप मेहनत करके गए हो तो आपको सेलेक्ट होने से कोई रोक ही नहीं सकता। ये आपके माइंड का फितूर है कि मेरा क्या होगा, तेरा वही होगा जो मंजूर खुदा होगा, और खुदा को बहुत अच्छा मंजूर है, ये याद रखिएगा। मिलते हैं आप सभी लोगों से आपके पॉजिटिव रिजल्ट के बाद, आप सभी लोगों के सिलेक्शन के बाद, आप लोगों के, अ, सिलेक्शन के बाद वापस से इसी DAMS Nursing के यूट्यूब चैनल पर मिलेंगे। और भगवान से दुआ आप सभी लोगों के लिए कि आप सभी लोग जिस जर्नी के लिए आज निकले हैं वो आपकी जर्नी सक्सेसफुल हो, भगवान आपको उसमें सेलेक्ट करवाएं, आपको अपने एम को अचीव करने में मदद करें, और आप सभी लोग फतेह होकर के आए, विजयी भव। Best of luck, thanks to all.